Good evening, good evening, good evening, very very good evening everyone. एक बार सभी लोग जल्दी से कमेंट कर दें, मेरी वॉइस क्लियर आ रही है आप लोगों के पास, सब कुछ बेहतर है, क्लियर है? अगर शुरुआत करें क्लास की, कल 2024-25 के फाइनल बजट को प्रेजेंट कर दिया है निर्मला सीतारमन जी ने, लेकिन हमने वीडियो आज बनाने का फैसला किया था क्योंकि आप जानते हैं कि हम बहुत कुछ एग्जाम ओरिएंटेड पॉइंट्स को इंक्लूड करने की कोशिश करते हैं। भाई यहाँ पर देखिए बहुत बड़ा बजट रहता है, हर साल लेकर आती है और सरकार इस साल दो बार लेकर आई है। एक बार सभी लोग मुझे यस का कमेंट कर दे और मैं लाइव हो चुका हूं, सभी लोग कमेंट करें, सब कुछ बेहतर है, सब कुछ बढ़िया है, एक बार तो यस का कमेंट करें भाई सभी लोग। चलिए भाई, very very good evening, yes thank you. और हम बात जो कर रहे थे सर वो बजट की करना है हमें। देखो बजट मैंने कहा क्योंकि हर साल लाने का एक प्रोसेस रहता है सरकार का, और जिस वर्ष में क्योंकि चुनाव होते हैं उस वर्ष में सरकार को ये दो बार लेकर आना होता है और आपके लिए मेहनत थोड़ी सी बढ़ गई है क्योंकि आपको जो एग्जाम है आपके उसके डेटा के लिए आपको इंटरिम बजट जो हमारा 1 फरवरी 2024 को पेश किया था, तब भी वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन थी और उस समय हमारी यानी मोदी कैबिनेट 2.0 था, 2.0 था, वो उस समय सेकेंड टर्म गवर्नमेंट चल रही थी, लेकिन अब तीसरी बार फिर सरकार बन चुकी है और इस थर्ड कैबिनेट के अंदर एक बार फिर निर्मला सीतारमन जी वित्त मंत्री हैं और इस बार इन्होंने एक और बजट पेश किया है। तो अब आपको फाइनल बजट जो 2024-25 का है इसका डेटा भी याद करना होगा। तो दोनों डेटा याद करने होंगे, इन पर बेस्ड आपको एमसीक्यू कर लेने होंगे क्योंकि उससे आपको डेटा याद रखने में काफी हेल्प मिलती है। क्या कुछ रहा इस बजट के अंदर और specially exam point of view से? देखिए बजट पढ़ना इंपॉर्टेंट नहीं है हमारे लिए, फिलहाल हमारे लिए इंपॉर्टेंट है कि हमारे एग्जाम में क्या-क्या सवाल पूछा जा सकता है बजट से रिलेटेड, मैं उसको कवर कराने की कोशिश करूंगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं इस बजट की और यह है फाइनल बजट 2024-25। देखिए आप जानते हैं पहली बात यहां पर याद रखने की जरूरत है कि ये सातवीं बार ऐसा है कि हमारी वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन जी ने बजट पेश किया है और लगातार सात बार बजट पेश करने का रिकॉर्ड इनके नाम हो चुका है। अब ये सवाल एक जीके के अंदर इंक्लूड हो जाएगा, जिस तरह हम लगातार पढ़ते हैं कि मोरारजी देसाई भारत के पूर्व वित्त मंत्री रहे, प्रधानमंत्री भी रहे हैं, जिन्होंने सबसे ज्यादा दस बार बजट पेश किया, लेकिन लगातार नहीं किया था। लगातार बजट पेश करने का रिकॉर्ड जो है वो सात बार हो चुका है सर, और वो किसके नाम होगा? निर्मला सीतारमन जी के नाम होगा, निर्मला सीतारमन जी के नाम।
चलिए मेरे भाई, तो ऐसा करने वाली पहली वित्त मंत्री बन चुकी हैं, याद रखिएगा। लेकिन अभी इनके नाम वो रिकॉर्ड दूर है कि इन्होंने 10 बार से ज्यादा बजट पेश किया हो। मैंने बताया आपको 6 बार बजट पेश करने का जो रिकॉर्ड याद रखिएगा वो मोरारजी देसाई के नाम था, जब उन्होंने 1959 से लेकर 1964 तक 6 बार लगातार बजट को पेश किया था। ये बात याद रखिएगा। बात समझिएगा ध्यान से। यहां पर इंपॉर्टेंट बात क्या है सर कि नरेंद्र मोदी गवर्नमेंट में इस बार एनडीए की सरकार है, एक्चुअली बीजेपी की गवर्नमेंट नहीं अब की बार। आप जानते हैं कि बीजेपी को इस बार के जो इलेक्शंस थे उसमें 240 सीटें मिली है, जबकि हम जानते हैं कि भारत में जो हमारा बहुमत है लोकसभा के अंदर 272 सीट का है। इसीलिए यहां पर जो एनडीए नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस है, जो एनडीए की सरकार बनी है 3.0 बनी है, नई सरकार में पहला पूर्ण बजट लाया गया है। यह बजट इंटरिम के बाद लाया गया है क्योंकि चुनाव का वर्ष था, यह बड़ा इंपॉर्टेंट है। अच्छा, इस बार के बजट में कुछ खास बातें आपको बताऊंगा तो इस याद रखिएगा। देखो, हर बार के बजट में आपको याद होगा लास्ट टाइम के बजट में सरकार ने 7 एजेंडास को चुना था, 7 पॉइंट सेलेक्ट किए थे। उससे पहले एक बार सरकार ने 5 पॉइंट सेलेक्ट किए थे। हर बार सरकार अलग अलग पॉइंट को लेकर आती है क्योंकि भारत कह रही है सरकार जो हमारी है कि हमारा भारत विकसित भी होगा और विरासत वाला भी होगा, जिसकी अपनी विरासत है, इतिहास है, हम उसको भी बेहतर बनाएंगे और साथ में विकसित करेंगे भारत को। तो मेरे भाई यहां पर देखो इंपॉर्टेंट रहेगा सर कि इस बार के बजट में जो 9 पॉइंट इंक्लूड किए गए, ये आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बड़ा इंपॉर्टेंट होगा कि आपको ये 9 पॉइंट दिए जा सकते हैं या फिर इनमें से कुछ पॉइंट देने के बाद सही और गलत कॉम्बिनेशन में पूछेगा कि बताइए इनमें से इस बार के बजट में हमारा कौन सा प्रायोरिटी सेक्टर नहीं था। याद रखिएगा इसमें मेरे भाई पहला प्रायोरिटी सेक्टर यहां पर दिया गया है कि productivity and resilience in agriculture, यानी कृषि के क्षेत्र में हमें उत्पादकता को बढ़ाना है और लचीलापन लेकर आना, यानी बेहतर बनाना है उसको। जनरली तौर पर लोग एग्रीकल्चर को इसलिए कर रहे होते हैं क्योंकि याद रखना हमारे यहां सेकेंडरी और टर्शियरी सेक्टर जो है उसमें एब्जॉर्ब करने की क्षमता नहीं है। भाई अगर कोई इंसान कृषि छोड़ देगा तो जनरली तौर पर वो बेरोजगार रहेगा। सेकेंडरी सेक्टर और टर्शियरी सेक्टर के अंदर उसको एब्जॉर्ब करने की क्षमता, यानी का मतलब उसको रोजगार देने की क्षमता नहीं है, इसीलिए लोग मजबूरी में खेती कर रहे होते हैं, उन्हें कोई बहुत बड़ा डिविडेंड, कोई बहुत बड़ा बेनिफिट नहीं मिल रहा होता।
दूसरा है यहां पर एम्प्लॉयमेंट एंड स्किलिंग, यानी लोगों को यहां पर रोजगार को बढ़ाना है, कौशल को बढ़ाना है, स्किल्स को इंक्रीज करना है, इंक्लूसिव ह्यूमन रिसोर्सेज। तीसरा यहां पर इंक्लूड किया गया है समावेशी मानव संसाधनों की बात की गई है। पूरा बजट इन नौ पॉइंट्स पर होगा। डेवलपमेंट एंड सोशल जस्टिस, यहां पर आपको याद रखना है कि डेवलपमेंट भी होना चाहिए और सोशल जस्टिस भी होना चाहिए। ये यहां पर तीसरा पॉइंट दिया गया है। विकास, इसके साथ इंक्लूड किया गया मैन्युफैक्चरिंग सर्विसेज, यानी कि जो विनिर्माण सेवाएं हैं उनको इंक्रीज करने के लिए कहा यहां पर शहरी विकास करना होगा, एनर्जी सेक्टर को ऊंचा करना होगा, ऊर्जा संस्थान संरक्षण करना होगा, इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करनी है, innovation and research and development करना है और नेक्स्ट जनरेशन रिफॉर्म, ऐसे सुधार करने हैं जो आने वाली नई पीढ़ी के सुधार, एडवांस जो होते हैं वो रिफॉर्म्स करने हैं। तो याद रखिएगा यहां पर ये नाइन पॉइंट बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होंगे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, आपको उसमें राइट एंड रॉन्ग का कॉम्बिनेशन जरूर मिलने वाला है एग्जाम में। नाइन प्रायोरिटी सेट की गई है। अगली बात देखो याद रखिएगा यहां पर चार मेजर वर्गों पर, यानी पूरे बजट को, और लगभग ये हर बार का है, ऐसा नहीं कि कोई इस बार खास होने वाला है, ये लगभग मेरे भाई याद रखना हर बार सरकार कहती है बजट मिडिल क्लास के लिए होगा, ये बजट गरीब के लिए होगा, ये बजट जो है महिलाओं के लिए होगा, ये बजट जो है किसानों के लिए होगा, ये बजट युवाओं के लिए होगा, ये बजट गरीबों के लिए होगा। लगभग हर बार सरकार कभी नहीं कहती सरकार आकर कि ये बजट अमीरों के लिए होगा, सरकार कभी नहीं कहती इस बात को। क्यों नहीं कहती? सरकार को पता है कि देश को चलाने के लिए भाई क्या जरूरी है और वो देश में इंपॉर्टेंट सेक्टर जो होगा, चाहे गवर्नमेंट उसके लिए कोई काम करे या ना करे, चाहे उसका उद्धार हो या ना हो, चाहे उसका सुधार हो या ना हो, लेकिन नाम हमेशा दिया जाएगा कि ये बजट गरीब का है, ये बजट युवाओं का है, ये महिलाओं का है, ये किसानों का बजट है। इसीलिए याद रखिएगा इस बार के बजट में भी क्या है सर, एक बात की गई है फार्मर्स यानी कि अन्नदाता की, किसान, क्योंकि भारत की आबादी ही किसानों की है, देश की आधी आबादी लगभग किसानों की है और उनके परिवार के सदस्यों को मिलाया जाए तो और बढ़ जाती है, उनका वोट भी चाहिए होता है, उनको प्रायोरिटी सेक्टर में रखना जरूरी है सरकार के लिए। गरीब, देश की मोस्टली आबादी गरीब है, क्योंकि अभी हम देखते हैं ना भाई यहां पर रिकॉर्ड कहता है कि बस ग्यारह परसेंट हमारे देश में गरीब हैं, अभी रिसेंटली एक रिपोर्ट के आधार पर, लेकिन ऐसा नहीं है भाई, ये डेटा याद करना होगा कि भारत में कितने गरीब हैं। मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी कहते हैं सर, तो गरीब का बजट होगा, युवाओं का बजट होगा। दुनिया के सबसे ज्यादा युवा हमारे भारत में रहते हैं। ये सवाल कई बार आ चुका है एग्जाम में कि भारत के लोगों की जो एज है एवरेज वो 29 इयर्स है, लगभग उनतीस साल है, याद रखना।
तो ये उनतीस साल की जो एज है भारत के युवाओं की, चाइना आबादी में सबसे आगे था। अभी यूएनएफपीए की रिपोर्ट कहती है कि भारत नंबर एक हो चुका है, लेकिन इस बार के बजट में क्या जनगणना का फैसला लिया गया मेरे दोस्त? याद रखिएगा, जनगणना कराने पर सरकार ने कोई नहीं बात कही है और इस बार भी यानी इस 2024-25 के फाइनेंशियल ईयर में गवर्नमेंट ने जो पैसा अलॉट किया है सेंसस कमीशन को, उसके आधार पर यह कहा जा रहा है कि इस बार भी सेंसस नहीं होगा, यानी इस वर्ष भी जनगणना नहीं, क्योंकि लगभग 1300 करोड़ रुपए दिए गए हैं, जबकि सेंसस वाले वर्ष में लगभग लगभग उसे 10,000 करोड़ की रिक्वायरमेंट होती है। इतना बड़ा भारत है हमारा, इतने सारे लोग, लाखों लोग डेटा को कलेक्ट करते हैं, तब जाकर हमारे देश में सेंसस पूरा होता है। तो अमाउंट यहां पर कम है, इसलिए याद रखिएगा जनगणना नहीं होने वाली। युवा सबसे ज्यादा और महिलाओं की बात की गई, एक बड़ा वर्ग देश की आधी आबादी है महिलाओं की, और आप जानते हैं महिलाओं की आबादी देश की कुल आबादी का लगभग 48.5 यानी उनचास प्रतिशत है। तो ये उनचास प्रतिशत महिलाओं को भी साधने की कोशिश हमेशा करती है। तो चार इंपॉर्टेंट चीजें इसके अंदर आने वाली है। तो चार वर्गों में बांटा गया है सरकार ने, इसीलिए बोला है कि इस बार के बजट में हम बहुत सारी चीजों पे काम करने वाले हैं, और वो चार सेक्टर क्या होंगे जो इस बार के बजट में होंगे। इस बार के बजट के चार सेक्टर क्या होने वाले हैं, जिन चार सेक्टर पर मेजर फोकस कर रही है गवर्नमेंट। देखो ये याद रखने की चीजें हैं सारी, और ये चीजें आसानी से याद हो जाएंगी, मैं आपको बिल्कुल बता रहा हूं। यहां पर एक जिक्र किया गया एम्प्लॉयमेंट यानी कि रोजगार का। यहां पर एक बात की गई कि इस बजट में हमने कोशिश की है कि रोजगार के नए अवसरों को सर्जित किया जाए, रोजगार बढ़ाया जाए। देश युवाओं से भरा है, उनकी युवाओं की जो स्थिति है वर्तमान में, अगर उसको सही तरीके से उपयोग किया जाए, क्योंकि उनको रोजगार देने के लिए जरूरी है उनको स्किल्ड करना। मेरे भाई बहुत अच्छे से याद रखना, उनके कौशल को विकास करना, उनकी स्किलिंग यानी कौशल क्षमता को बढ़ाना। छोटे छोटे व्यापार जो होते हैं जिन्हें एमएसएमई कहते हैं, छोटे व्यापार, क्योंकि देश के 90% व्यापार आज भी छोटे हैं देश के अंदर, जिन्हें एमएसएमई कहा जाता है, और जो मिडिल क्लास इंसान है उसको टारगेट किया गया है, मध्यम वर्ग की बात की गई। तो कौन से चार मेजर होने वाले हैं बजट के फैक्टर्स में? सर रोजगार की बात होगी, स्किलिंग की बात होगी, छोटे एमएसएमई की बात होगी, और मिडिल क्लास को राहत देने की बात है। ये राहत कैसे दी गई मिडिल क्लास को, जरा हम उसको समझेंगे इस बार के बजट में। एक बार ऐसा जल्दी से मुझे बताइएगा, यहां ऐसा ही होता है नितेश, जल्दी से भाई एक बार सभी लोग कमेंट कर दें मुझे यहां पर। और सर जनगणना के लिए मिनिस्टर कौन है? जनगणना का कोई मिनिस्टर नहीं होता, जनगणना के लिए सेंसस कमिश्नर होते हैं जो सेंसस कराते हैं, और उनका नाम है विवेक जोशी, जो इस बार होंगे। तो ये चार इंपॉर्टेंट चीजें हैं। लेकिन सर बजट एग्जाम में क्या पूछेगा? देखो मैं आपको सच बात बता रहा हूं, एग्जाम में जो सबसे बड़ा सवाल है वो सबसे बड़ा सवाल ये है भाई कि सवाल ये पूछा जाएगा आपसे, इस बार का टोटल बजट कितना था, इस बार का कुल बजट कितना था।
एक बार सभी लोग इवेंट को शेयर कर दिए, बिल्कुल फैक्ट डेटा है आपके पास, याद करना होगा। देखो इस बार का बजट है अड़तालीस दशमलव दो जीरो, यानी कि लगभग लगभग अड़तालीस लाख करोड़ का, अड़तालीस लाख करोड़ का बजट भाई अब की बार पेश किया गया है। यह सवाल आपसे पूछा जाएगा इस बार का कुल बजट कितने का होने वाला है, तो याद रखना ये अगर आप 2023-24 से कंपेयर करोगे, कई बार ये सवाल पूछ लिया जाता है कि सर लास्ट टाइम जब बजट आया था 2023-24 में जो बजट आया था, अगर हम उससे कंपेयर करेंगे तो ये पिछले बार से साढ़े आठ परसेंट ज्यादा है, साढ़े आठ परसेंट अबव है, मोर है, अधिक है। यानी कब से अधिक है आप याद रखना, 2023-24 से साढ़े आठ परसेंट अधिक होने वाला है इस बार का कुल बजट, अड़तालीस दशमलव दो लाख करोड़ का होगा। अगर इस बार की रिसिप्ट्स की बात करें, टोटल रिसिप्ट यानी बिना उधार लिए, याद रखना बिना उधार लिए सरकार को जो रिसिप्ट्स मिलने वाली हैं वो रिसिप्ट्स कितनी होंगी, बत्तीस दशमलव जीरो सात। ये बड़ा इंपॉर्टेंट डेटा है, याद रखना, यानी पिछली बार के बजट से लगभग पंद्रह प्रतिशत ज्यादा है, पिछली बार की इनकम से पंद्रह परसेंट ज्यादा। और आप जानते हो सर, हमारी सबसे ज्यादा इनकम जो होती है वो कहां से होती है, वो टैक्स से होती है। हमारा सबसे बड़ा सेगमेंट जो होगा इसमें वो टैक्स का होगा। अब यहां पर आप कहोगे सर अड़तालीस लाख करोड़ का बजट होगा, बत्तीस लाख करोड़ रुपए हमारी प्राप्तियां होंगी, तो बचे हुए सोलह लाख करोड़ कहां से आएंगे? ये उधार का होगा, जिसे हम डेफिसिट कहते हैं, घाटा कहते हैं, यानी बोरोइंग्स करेंगे। ये बड़ा डेटा इंपॉर्टेंट होगा कि इस बार के बजट में हम याद रखेंगे कि लगभग सोलह लाख करोड़ रुपए, 16.13 लाख करोड़ रुपीस हमें बोरो करने होंगे, उधार लेने होंगे। और बजट की क्लास में हम लोग हमेशा करते हैं, ये उधार आरबीआई से लिया जाएगा, ये उधार देश की जनता से होगा, दूसरे देशों से होगा, अंतर्राष्ट्रीय संगठनों से होगा, कुछ देश के अंदर से होगा, कुछ देश के बाहर से होगा। कुल मिलाकर सोलह लाख करोड़ का उधार इस साल और लिया जाएगा। जरा सोचिए, टोटल उधार में और बढ़ जाएगा, यानी हमारी जीडीपी का कितना परसेंट होगा। यह बड़ा इंपॉर्टेंट डेटा है एग्जाम के लिए, क्योंकि मैंने आपको पहले ही कहा था मैं बजट पढ़ाऊंगा एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। कुछ अट्रैक्टिव चीज है कि ये महंगा हो गया, ये सस्ता हो गया, इसको नहीं बताना है हमें, क्योंकि एग्जाम में इतना नहीं पूछा जाता क्या महंगा हो गया क्या सस्ता हो गया। कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं जरूर बताने लायक, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट डेटा होता है राजकोषीय घाटा। बजट में जो टोटल उधार लिया जा रहा है उसे राजकोषीय घाटा कहते हैं, जबकि 2023-24 का राजकोषीय घाटे की उम्मीद थी वो थी 5.6 परसेंट दो हज़ार तेईस-चौबीस में, ये जीडीपी का परसेंट है। अब सोचिए हमारी जीडीपी का पांच परसेंट के बराबर होता है सोलह लाख करोड़। अगर जीडीपी का पांच परसेंट है सोलह लाख करोड़, तो जरा सोचिए ओवरऑल जीडीपी कितनी होगी हमारी। जरा इसको डबल कर दीजिए, यानी बत्तीस लाख करोड़ हो जाता है और उसको हंड्रेड में कर लीजिए, यानी कि हमारी जीडीपी जो बताई जा रही है वो तीन दशमलव तीन पॉइंट दो ट्रिलियन डॉलर है, जो कि हम एक्सपेक्ट कर रहे थे उससे थोड़ी सी कम है। तो ये हमारे जीडीपी का इतना परसेंट है ये, तब अमाउंट में 16 लाख करोड़ बनता है। इसमें एक आता है जिसे हम कहते हैं रेवेन्यू डेफिसिट, राजस्व घाटा। अगर आप बजट पढ़ते हैं, अगर आप कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं तो आप किसी भी स्टैंडर्ड पर बजट जरूर पढ़ेंगे और जो रेवेन्यू के डेफिसिट है हमारे और जो रेवेन्यूज की इनकम है हमारी, यानी हमारे इनकम और हमारे एक्सपेंडिचर को हम कैपिटल और रिसीट में डालते हैं, तो जब उधार ही लेना होता है तो इतना ज्यादा पेश क्यों करते हैं? क्योंकि डेवलपमेंट बढ़ाना होता है। ये सवाल है कि सरकार क्या खर्चे कम करके डेवलपमेंट नहीं बढ़ा सकती? क्योंकि अगर सरकार डायरेक्टली खर्च कम कर देगी तो हमारा डेवलपमेंट कम होगा, फिर हमारी रोड कम बन पाएंगी, हमारे स्कूल कम बन पाएंगे, हमारे टीचर्स को सैलरी कम मिलेगी, डॉक्टर्स की अपॉइंटमेंट कम होगी, हमारे देश में एयरपोर्ट रेलवे स्टेशन नहीं बनेंगे। अब ये इनको बनाना है तो खर्च करना है, खुद की इनकम नहीं है उसके लिए तो बाकी उधार लेना है। तो राजस्व घाटा इस बार 1.8 परसेंट रहेगा, जो कि पिछली बार 2.6 परसेंट रहा था 2023-24 में। और एक रहता है प्राइमरी डेफिसिट, यानी इसे हिंदी में कहते हैं प्राथमिक घाटा सर, और हमारा जो प्राथमिक घाटा इस बार रहेगा। वैसे मैं आप लोगों को एक बात और बता दूं, अभी अनाउंस करता हुआ चल रहा हूं ताकि बाद में आप लोगों को बिल्कुल कंफ्यूजन ना हो। देखो बजट आप लोग हर यूट्यूब चैनल पर देख रहे होंगे, मोस्टली सब जगह मिल रहा है और मिलेगा भी, लेकिन मैं आपसे एक वादा कर रहा हूं आज ये कि इस एमसीक्यू क्लास लेकर आऊंगा मैं शनिवार को। आज बुधवार है, आज हम बजट पर बात कर रहे हैं, 24 जुलाई है आज हमारी, लेकिन आने वाला शनिवार यानी 2-3 दिन के बाद जो शनिवार होगा उस दिन मैं आपको कराऊंगा ये जो बजट आया है 2023-24 का फाइनल, 24-25 का फाइनल बजट, या इससे रिलेटेड डेटा जो इंटरिम बजट 2024 में पेश किया गया था इससे पहले, उस बजट की कुछ खास बातें हैं। और इस बार इकोनॉमिक सर्वे भी लाया गया। 23 जुलाई के बजट से एक दिन पहले यानी 22 जुलाई को सरकार ने एक इकोनॉमिक सर्वे पेश किया है, ये फरवरी में पेश नहीं किया था। तो इकोनॉमिक सर्वे का जो बड़ा इंपॉर्टेंट डेटा होता है, उस सर्वे के डेटा के आधार पर मैं आपको 50 से 60 क्वेश्चन कराऊंगा एक घंटे की क्लास में। और उन 50-60 क्वेश्चन को करने से क्या होगा, आज जो पढ़ेंगे क्लास में वो उस क्लास में एमसीक्यू फॉर्मेट में होगा, देन आप चीजों को रिलेट कर पाओगे, देन आंसर याद करोगे कि भाई किसका क्या आंसर होगा, सही आंसर क्या हो सकता है किसी चीज का। तो जरूरी है याद रखने के लिए लॉन्ग टाइम मेमोरीज बनी रहे, इसके लिए आप उसको एमसीक्यू फॉर्मेट में देखिए। शनिवार को लाऊंगा वो क्लास में आपको, मेरी बात समझना।
चलिए भाई यहां पर राजमोहन बिल्कुल। अब प्राथमिक घाटा कितना होगा? 1.4, जो कि पहले 2% था। अब देखो 1.4% का मतलब ये होता है कि जो टोटल उधार लिया गया हमारा जो 4.9% है, उनमें से इंटरेस्ट देने के बाद, अब जरा सोचिएगा इसमें से अगर इतना बचता है इंटरेस्ट के बाद, तो इंटरेस्ट का अमाउंट कितना होगा? लगभग साढ़े तीन परसेंट। और लगभग साढ़े तीन परसेंट का मतलब ये हुआ हमारी जीडीपी का, इस बार हमारा उधार का पैसा, इस बार हमारा ब्याज का पैसा कितना जाएगा? लगभग 11-12 लाख करोड़ रुपए। सिर्फ 11 से 12 लाख करोड़ रुपए हमें ब्याज देने में चला जाएगा इस साल, जबकि उधार ले रहे हैं 16 लाख करोड़, क्योंकि उसमें से लगभग 4 से साढ़े चार लाख करोड़ ही हमारे देश में खर्च होगा, बाकी तो उन्हीं से 16 लेकर उन्हीं को 11-12 लाख करोड़ वापस कर देंगे भाई, याद रखना इंटरेस्ट में चला जाएगा। ये यहां से पता चला इसमें प्राथमिक घाटा। हमारी जीडीपी की ग्रोथ रेट जो रहेगी वो साढ़े दस परसेंट रहेगी। जो नॉमिनल जीडीपी की ग्रोथ रेट रहेगी वो साढ़े दस प्रतिशत रहेगी। याद रखना यहां दो टर्म होती हैं, सरकार ने रियल ग्रोथ नहीं बताई है यहां, एक्चुअली महंगाई के बाद जो बचती है वो रियल ग्रोथ होती है। सरकार ने रियल ग्रोथ नहीं बताई है यहां, सरकार ने नॉमिनल बताई है, यानी महंगाई इसमें इंक्लूडेड है ऑलरेडी, तो ये साढ़े दस प्रतिशत रहेगी इस साल। और हमारे यहां गरीबी जो 2022-23 का आंकड़ा है, हमारे देश में बहुआयामी मल्टी डायमेंशनल गरीबी जो होती है उसे हेड काउंट कहते हैं, हेड काउंट ही कहते हैं हिंदी में भी इंग्लिश में भी। अमूमन अगर आपसे पूछे कि सर हेड काउंट हमें क्या बताता है, गरीबों की संख्या बताता है। तो हमारे देश में गरीबों की संख्या जो होगी वो लगभग लगभग सरकार अपने डेटा में क्या कह रही है कि मात्र पूरे देश की आबादी में 11% लो-, लोग ही लगभग गरीब बचे हैं। 140 करोड़ का 11% लगभग मैं कहूं तो 13-14 करोड़ गरीब है, जबकि हम जानते हैं कि इतने सिर्फ अमीर होंगे, बाकी सारे गरीब होंगे। रियल जीडीपी नहीं बताई सरकार ने। देखो नॉमिनल जीडीपी और रियल जीडीपी में फर्क होगा। देखो जो पढ़ते हैं वो जानते हैं भाई यहां पर कि सर जब हमारे पास रियल जीडीपी आती है ना, वो हमेशा याद रखना वो बेस ईयर पे आती है। जो 2011-12 हमारा बेस ईयर है, हम उस पर कैलकुलेट करें तो उसे रियल कहते हैं, और जो अभी 2023-24 चल रहा था लास्ट टाइम, उस पर कैलकुलेट करेंगे तो नॉमिनल है, मतलब महंगाई एडजस्टेड है उसके अंदर। ये बड़ा इंपॉर्टेंट होता है फैजान, इसलिए आप याद रखो अभी सरकार ने नहीं बताया उसको, लेकिन हम लेकर आएंगे उस डेटा को भी जल्दी से, ये गरीबों का प्रतिशत। अब देखो यहां पर एक सवाल जो आता है ना, अगर किसी ने इस चार्ट को समझ लिया, अगर किसी ने बजट में इस चार्ट को समझ लिया ना, तो मानिए कि उसने बहुत सारी चीजें सीख ली हैं। क्योंकि एग्जाम में जो क्वेश्चन बनते हैं, मैं फिर बार बार टर्म यूज कर रहा हूं एग्जाम में, वो सवाल ये बनते हैं कि सरकार जो है वो सबसे ज्यादा रिसीव कहां से करती है, सबसे ज्यादा पेमेंट कहां करती है, और ज्यादातर एग्जाम में अभी सीएपीएफ का आने वाला है, सीडीएस का आने वाला है, सीजीएल का, एमटीएस का आएगा, यूपीएससी का हो, कोई भी एग्जाम, वो वहां पर जब चार ऑप्शन देता है कई बार सीक्वेंसिंग करा लेता है, सबसे ज्यादा उसके बाद, उसके बाद और उसके बाद क्या होगा। अब ये सीक्वेंसिंग करना हो या सबसे ज्यादा को चुनना हो तो जरूरी आपके पास ये पता हो सर हमारे पास पैसा आएगा कहां से। ये बड़ा जबरदस्त है मेरे भाई, यहां पर याद रखना, हमारे पास जो टोटल पैसा आ रहा है, जो हमारे टोटल बजट का है, याद रखना टोटल बजट का है, वो टोटल बजट का लगभग 27% पैसा उधार से आएगा। जीडीपी का कितना है लगभग 4.9, बजट का लगभग कितना है 27%। सबसे बड़ा अमाउंट 27% जो होगा वो उधार से आएगा। अच्छा, दूसरी बड़ी इंपॉर्टेंट बात है सर, इसके बाद हमारा इनकम टैक्स जो होता आयकर। देखो अभी तक आप याद रखना जीएसटी नंबर वन चल रहा था, लेकिन अब की बार जीएसटी नंबर वन नहीं होगा। 19% हमारे बजट का अमाउंट जो होगा वो आयकर से आएगा। इस बार ये आगे निकल गया। जो जीएसटी और बाकी टैक्सेस है उनको मिलाकर, जीएसटी और बाकी टैक्सेस को मिलाकर 18% आएगा। और जो हमारी कंपनीज होती है उन पर जो कॉर्पोरेट टैक्स लगता है, उन कंपनीज पर जो कॉर्पोरेशन टैक्स लगता है उस पर लगभग लगभग 17% आएगा। अगर ये सवाल आ जाता है सीक्वेंसिंग करिए टैक्सेस के अंदर कि बजट में सबसे ज्यादा प्राप्तियां कहां से होंगी, तो ज्यादातर उधार आपको नहीं मिलता है, क्योंकि उधार का अमाउंट सबसे बड़ा होगा, आपको सारे टैक्सेस के नाम मिलेंगे। अब की बार इनकम टैक्स सबसे बड़ा होगा और सीक्वेंसिंग करने को आएगी, इनकम टैक्स नंबर एक पर होगा, जीएसटी नंबर दो पर होगा, कॉर्पोरेशन टैक्स नंबर तीन पर होगा। एक्साइज ड्यूटी होती है जो हमारे यहां अभी बहुत कम चीजों पर लगती है इंडिया में बनाने पर, जो इंडिया में बनाने पर लगती है पांच परसेंट और जो एक्सपोर्ट इंपोर्ट करने पर होती है वो चार परसेंट रहेगी। बजट की कमाई यहां से होगी। उसके अलावा सरकार जो है, जो हमसे फीस लेती है, हमसे फाइन लेती है, पेनल्टी लेती है, ब्याज का सरकार को मिल जाता है, बहुत सारे देशों को हमने दे रखा है उधार, सरकार को डिविडेंड मिल जाता है सर, और सर चेंज नहीं कर रही, बेस ईयर चेंज करेगी इस बार गवर्नमेंट। तो मेरे दोस्त याद रखिएगा, जो नॉन टैक्स रिसीट्स होती है वो नौ परसेंट होंगी। और लगभग लगभग याद रखना इस बार के बजट में, इस बार के बजट में मैं कह रहा हूं आपसे एक चीज और याद रखिएगा कि लगभग एक प्रतिशत बजट का लगभग एक प्रतिशत यानी पचास हजार करोड़, लगभग एक प्रतिशत यानी पचास हजार करोड़ सरकार डिसइन्वेस्टमेंट करके प्राप्त करेगी। यानी अगर ये पूछा जाए सरकारी कंपनियां जो हैं उनको जब बेचा जाता है, उनके शेयर को बेचा जाता है, विनिवेश करना कहते हैं सर जिसे, इस बार एक परसेंट इनकम वहां से होगी। अब अड़तालीस लाख करोड़ का जरा एक परसेंट निकालिए, पचास हजार करोड़ के करीब करीब बिकवाली होने वाली है। हमेशा क्यों घाटे का, क्योंकि हमारे देश का विकास करना है अगर, तो विकास के लिए खर्चा करना है। ये खर्चा आप उधार से लेकर आइए या कहीं से, डेवलपमेंट के लिए एक्सपेंस करना। और सिर्फ इंडिया का ही नहीं होता, याद रखना, ये लगभग सभी जगहों का होता है। जितनी भी डेवलपिंग इकोनॉमी है, जितने भी अंडर डेवलप देश हैं, अल्प विकसित हैं, सबके अंदर बजट घाटे का होता है। हमारे यहाँ फिर भी बेहतर है, बाकी जगहों पर भी बजट घाटे का होगा। अब देखिए सरकार सबसे ज्यादा खर्चा कहाँ करने वाली है। अगर इन सारे खर्चों की बात मैं करूँ तो सारे खर्चों में मैं आपको बताऊँ लगभग सरकार का 19% पैसा, सरकार का अकेले 19% पैसा सिर्फ ब्याज देने में चला जाएगा। अब जरा सोचिए कि सर ये 19% चला गया, यानी 80% के करीब बच गया। 19% पैसा ब्याज देने में जाएगा और लगभग मेरे भाई यहां पर मैंने लिखा है राज्यों को बांट दिया जाएगा उनके शेयर का। जो केंद्र टैक्स का पैसा होता है आप जानते हो राज्यों को दिया जाता है, 21% होगा। फाइनेंस कमीशन और बाकी ट्रांसफर होंगे, सरकार की योजनाओं का पैसा होगा। यानी कुल मिलाकर आप कहेंगे कि सरकार बहुत सारी योजनाएँ चलाती है, कुछ योजनाएँ केंद्र चलाती है। मेरी शब्दों को ध्यान से सुन लो भाई, मैं फिर कह रहा हूं आपसे, देखो कुछ योजनाएँ केंद्र चलाती है, वो पूरे देश में चलती हैं, राज्यों में चलती हैं और राज्यों को पैसा दिया जाता है। कुछ राज्य सरकार की योजनाएँ होती हैं जो केंद्र के पैसे से चल रही होती हैं। कुछ सरकार केंद्र चलाती है और कुछ राज्य चलाता है केंद्र के पैसों से। एक होती है सेंट्रल सेक्टर स्कीम, यानी सेंट्रल सेक्टर का मतलब है जहाँ केंद्र खुद चलाता है, और एक होती है सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम जहाँ चलाता तो राज्य है पर उसका ज्यादातर पैसा केंद्र उसको दे रहा होता है। यह बड़ा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट होगा। लेकिन सबसे ज्यादा होता है कि सरकार के पास पैसा कहाँ से आएगा और कहाँ पर जाएगा। इस बार के बजट में जो सबसे बड़ा चेंज है मेरे दोस्त, आपको बिल्कुल ये बात पता होनी चाहिए, इस बार के बजट में सबसे बड़ा चेंज, सबसे इंपॉर्टेंट चेंज जो है वो इनकम टैक्स के स्लैब को लेकर है। इनकम टैक्स पढ़ा हो अगर आप लोगों ने तो बढ़िया, नहीं पढ़ा हो तो कोई दिक्कत नहीं है, समझ में आना चाहिए, क्योंकि सबसे ज्यादा मिडिल क्लास का फोकस यहीं पर रहता है कि हमारे टैक्स में क्या बचने वाला है। और इस बार सरकार ने चेंज कर दिया है। ये स-, इस बार जो आया है, यानी अब जो इंसान कमाई करेगा, इस 1 अप्रैल से जो कमाई करेगा 2024 में, जब अगले साल मार्च में टैक्स देगा, अगले साल मार्च के बाद अप्रैल में टैक्स देगा, इस नए वाले नियम के हिसाब से देगा और उसको बहुत सारा टैक्स बचेगा अब की बार। क्यों बचेगा? देखो, अब हमारे देश में अगर किसी की इनकम 3 लाख रुपए तक है तो उसको कोई टैक्स नहीं देना होगा। अगर किसी की इनकम 3 से 7 लाख रुपए तक है तो उसको 5% टैक्स में देना होगा। अगर किसी की 7 से 10 लाख के बीच में है तो उस इनकम का 10% होगा। उसके बाद 10 से 12 लाख है तो उस पर 15% होगा। 12 से 15 लाख है तो उस पर अब 20% होगा। 15 लाख से ज्यादा है तो उस पर 30% होगा। यानी थोड़ा सा चेंज किया गया यहां पर। लेकिन अगर मैं आपसे कहूँ सर जो मेजर चेंज है वो क्या था, वो यहां पर पहले 3 से 6 और 6 से 9 और 9 से 12 था, अब ये 3 से 7, 7 से 10 और 10 से 12 किया गया।
अब यहां पर एक और इंपॉर्टेंट बात समझने की है सर कि हमने पिछले बजट में यह पढ़ा था कि अगर किसी की इनकम सात लाख रुपए तक हो तो उसको टैक्स नहीं देना। यहां पर क्या है, तीन लाख तक जीरो। मेरी बात समझना, मैं आपसे ये कह रहा हूं यहां पर अगर किसी की इनकम सात लाख रुपए तक है तो एक्चुअल में उसकी इनकम में तीन लाख माफ होंगे और बाकी के चार लाख का पांच परसेंट यानी कि चार लाख का पांच परसेंट बीस हजार रुपए टैक्स बनेगा। लेकिन यहां पर याद रखने की बात है सर, उसके वो बीस हजार रुपए जो टैक्स बनेंगे सात लाख की, का, चार लाख की इनकम का सात लाख तक यानी पहुंचने में वो माफ कर दिया जाएगा। यानी इसीलिए हम ये बोलते हैं सर अगर किसी की इनकम सात लाख तक होगी तो उसका पूरा टैक्स माफ हो जाएगा, उसका टैक्स माफ कर दिया जाता है। लेकिन याद रखो अगर किसी की इनकम सात लाख रुपए में एक रुपया भी ज्यादा हो गई, सात लाख रुपए में एक रुपया भी ज्यादा हो गई तो उसको वो बीस हजार रुपए की माफी नहीं मिलेगी, तब उसे पूरे बीस हजार वो भी टैक्स देने पड़ेंगे। ये सरकार का एक रूल है यहां, अगर इनकम सात लाख तक है तो टैक्स बनेगा लेकिन माफ हो जाएगा, सात लाख से ज्यादा है तो भी टैक्स बनेगा लेकिन वो माफ नहीं होगा। अच्छा एक और बात याद रखना, यहां पर एक स्टैंडर्ड डिडक्शन मिलती है भाई, सरकार एक स्टैंडर्ड डिडक्शन देती है जो पचास हजार रुपए थी उसे बढ़ाकर पिछहत्तर हजार है, यानी सभी को यहां पर पिछहत्तर हजार रुपए का और माफ होगा और छूट मिलने वाली है। इसका मतलब क्या हुआ, अगर किसी की इनकम सात लाख पिछहत्तर हजार तक है तो मैंने बोला आपसे कि क्योंकि पिछहत्तर हजार और माफ होगा, तो अगर सही बात मैं आपसे करूं तो किसी की इनकम अगर सात लाख पिछहत्तर हजार रुपए तक है और वो बिना कोई निवेश किए, कहीं पर भी कोई पैसा लगाए बिना, कोई एलआईसी नहीं कराएगा, कोई पीपीएफ नहीं कराएगा, बिना किसी में कुछ करे वो यहां पर वो टैक्स की रिबेट मिल जाएगी। यानी सर इनडायरेक्ट वे में कहूं तो सात लाख पिछहत्तर हजार रुपए तक उसको कोई इनकम टैक्स देने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि अब स्टैंडर्ड डिडक्शन जो है वो पिछहत्तर हजार है। पारिवारिक पेंशन जो होती है उसको भी माफ किया गया है। अगर परिवार में पेंशन आ रही है तो पहले पंद्रह हजार रुपए थी जो पेंशन, वो पच्चीस हजार रुपए कर दी गई। इसका भी प्रपोजल लाया गया है कि पंद्रह हजार से पच्चीस हजार रुपए, ये दो बड़े बेनिफिट मिलेंगे इनकम टैक्स के अंदर सरकार के द्वारा। जो हमारी कंपनीज होती हैं, स्पेशली विदेशी कंपनियां, अगर कोई विदेशी कंपनी और वो इंडिया में काम करती है तो जितना पैसा वो इंडिया में कमाती है प्रॉफिट के रूप में, उस प्रॉफिट का उसको चालीस परसेंट टैक्स में देना होता है। जितना भी पैसा कोई विदेशी कंपनी इंडिया में कमाती है उस कंपनी को याद रखना अपने प्रॉफिट का चालीस परसेंट जो है वो टैक्स में देना होता है। अब मुझे एक बात बताना कि भाई वो चालीस परसेंट देगी क्या सर? हर बार ऐसा होगा? तो मेरे दोस्त बिल्कुल ऐसा नहीं होगा।
अब की बार याद रखें, कंपनियों पर, विदेशी कंपनियों पर जो 40 प्रतिशत था वो कम करके 35 कर दिया। विदेशी कंपनियों को अट्रैक्ट किया जाएगा इंडिया में लाने के लिए, अब विदेशी कंपनियों पर टैक्स को जो है वो कम कर दिया गया है। और देश में बहुत सारे शिपिंग को चलाया जाएगा, देश में कंपनियों के लिए क्रूज सेवाएं शुरू होंगी और घरेलू क्रूज का परिचालन किया जाएगा। तो देश के अंदर जो विदेशी शिपिंग कंपनियां वो आएंगी हमारे देश में, क्योंकि आप जान रहे हो आजकल हमारी गंगा रिवर के ऊपर भी क्रूज चल रहा है आज, पता है ना आपको, जो वाराणसी से लेकर डिब्रूगढ़ असम तक चल रहा है, जो पटना के अंदर चल रहा है, और भी तमाम जगहों पर हमारे घरेलू जो ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम है उसका एक मेजर पार्ट होगा और उसे हम विदेशी कंपनियों से बनवाएंगे देश के अंदर, ताकि टैक्स को सिंपल किया जाए और वो कंपनीज इंडिया के अंदर आ जाए। मेरे भाई ये बड़ा इंपॉर्टेंट रहेगा। इस बार के बजट में काफी चेंजेस किए जा रहे हैं रोजगार के लिए। अच्छा, एक बड़ा इंपॉर्टेंट बात जो है मैं आपको बता दूं वो ये है कि भाई इस बार के बजट में सरकार ने एक और फैसला किया है, जो हमारा एमएसएमई सेक्टर है, आप लोगों ने सुना होगा सर, जो हमारी छोटी छोटी कंपनियां हैं इनके लिए प्रधानमंत्री मुद्रा योजना होती है। ये योजना का मतलब है micro unit development and refinance agency. Actual में इसमें अब तक 10 लाख रुपए का लोन दिया जाता था और हमारे देश के अंदर जितने भी छोटे छोटे कारोबार हैं, अगर वो फार्मिंग खेती से जुड़े हुए नहीं है, बड़ा कॉर्पोरेट सेक्टर नहीं है, कोई मिडिल क्लास इंसान है, कोई गरीब इंसान है, कोई स्टार्टअप करना चाहता है, लोन चाहिए उसे, तो शिशु कैटेगरी में पचास हजार का, किशोर कैटेगरी में पांच लाख तक का, तरुण कैटेगरी में दस लाख तक का लोन मिलता था, लेकिन अब तरुण कैटेगरी में बीस कर दिया गया। यानी कि हमारे देश में जो मुद्रा लोन मिला करता था सर, वो दस लाख से बढ़ाकर बीस लाख कर दिया गया। ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि जो छोटे कारोबारी है, छोटे व्यापारी है, लघु उद्यमी है ना, उनके लिए बड़ी राहत है। लेकिन जिन्होंने पहले लोन लिया है समय पर वापस किया, क्योंकि ये लोन बिना गारंटी का होता है। सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है, बिना गारंटी का ये लोन होता है सर, और बिना गारंटी के लोन मिलता है जिसकी सीमा बीस लाख होगी। अच्छा, इसके अलावा याद रखिएगा भाई, यहां पर जो हमारे पास बहुत सारी चीजें उन पर किया गया, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट है कि आवास योजना के तहत तीन करोड़ नए घर बनाए जाएंगे, रूरल और अर्बन दोनों में, शहर और गांव दोनों में मिलाकर, याद रखना तीन करोड़ और घर बनाए जाएंगे। यानी आवास योजना भी चलती रहेगी, बंद नहीं होने वाली आवास योजना, गरीबों को घर सरकार देती रहेगी। महिलाओं के लिए बहुत सारी योजनाएं सरकार ने शुरू की हैं। सोना चांदी सस्ता हो जाएगा, कैंसर की दवाई पर टैक्स को कम कर दिया गया है। लेकिन एक बड़ी अच्छी बात है, एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है, वो यहां पर मेरी बात को याद रखना, वो ये है कि सर अब यहां पर एक सरकार ने कहा कि अगर कोई व्यक्ति पहली बार अगर कोई व्यक्ति पहली बार नौकरी करेगा, अगर कोई व्यक्ति पहली बार नौकरी पर जाएगा तो सरकार की तरफ से पंद्रह हजार रुपए मिलेंगे उसे, पंद्रह हजार रुपए सरकार देगी, लेकिन ऑर्गेनाइज सेक्टर में, फॉर्मल सेक्टर में, यानी ऐसी जगह पर जहां आप नौकरी कर रहे हो अगर, तो आपका प्रोविडेंट फंड बन रहा है, पीएफ बन रहा है, इसको ईपीएफ कहा जाता है। ये जो ईपीएफ होगा, यानी जब आप जाओगे यहां पर सेक्टर में काम करने, शर्त यह है कि आपकी सैलरी एक लाख रुपए महीना से कम होनी चाहिए। अगर एक लाख रुपए महीने से कम सैलरी पर आप लगे हो उस फॉर्मल सेक्टर, ऑर्गेनाइज सेक्टर में, तो आपको पंद्रह हजार रुपए आएंगे ईपीएफओ अकाउंट के अंदर, जो तीन बार में मिलेंगे, पांच पांच हजार करके तीन किस्तें आपको मिलेंगी और ये पैसा आपका हो जाएगा, आपका बेनिफिट हो जाएगा। देश में लगभग, क्योंकि देखो देश में मात्र 10 से 15% लोग हैं जो फॉर्मल सेक्टर में काम करते हैं, ऑर्गेनाइज सेक्टर में, और उसमें अगर आप देखेंगे तो लगभग 2 लाख लोग जो इस साल नए जुड़ेंगे, उम्मीद है फॉर्मल सेक्टर में लगभग 2 लाख नए लोग जो जुड़ेंगे फॉर्मल सेक्टर में नौकरियां करने जाएंगे, उनको सरकार यहां पंद्रह पंद्रह हजार रुपए प्रोवाइड करने वाली है। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट होगा, जो पहली बार जॉब पर जाएगा उसको पंद्रह हजार रुपए की तीन किस्तों के अंदर ईपीएफओ अकाउंट में डाल दिए जाएंगे, प्रोविडेंट फंड में डाल दिए जाएंगे। मेरी बात समझना, एमएसएमई स्टार्टअप के लिए ही है या फिर नीड के लिए अकॉर्डिंग? नीड के अकॉर्डिंग नहीं है, एमएसएमई के अकॉर्डिंग है। पहली बार में पचास हजार होता है, फिर अगली बार लोन लेते हैं तो पांच लाख तक, फिर उसके बाद अब बीस लाख तक होगा। अच्छा, यहां पर सरकार ने एक और कहा है कि सरकार कह रही है हम एक करोड़ युवाओं को इंटर्नशिप कराएंगे, हम एक करोड़ युवाओं को यहां पर इंटर्नशिप कराएंगे, यानी कंपनियों में उनको लगवाएंगे, इंटर्नशिप कराएंगे। और जब वो इंटर्नशिप कर रहे होंगे उनको पहले तो एक फिक्स अमाउंट दिया जाएगा और हर महीने पांच हजार रुपए दिए जाएंगे। देखो, हर महीने पांच हजार रुपए दिए जाएंगे और बारह महीने की इंटर्नशिप में हर महीने पांच हजार रुपए होंगे और उसके अलावा छह हजार रुपए एक बार सीधा सीधा अमाउंट और मिलने वाला है। तो एक करोड़ युवाओं को यहां पर बेहतर बनाने के लिए इंटर्नशिप कराई जाएगी। बारह महीने की इंटर्नशिप है, हर महीने पांच हजार रुपए प्लस में छह हजार रुपए एक बार में और मिलेंगे। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, कई सारी योजनाएं सरकार लाई है इस बार। ये वो पॉइंट है याद रखिएगा जो सीधे आपके एग्जाम में होंगे। इसी प्रकार से एग्जाम में आपके पास सवाल बनेंगे, उन सारे सवालों को आपको याद रखना है। वैसे यहां पर कई सारे राज्यों की बात की गई स्पेशली, लेकिन आप जानते हैं सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है सर, क्योंकि हम जानते हैं भाई ये बिल्कुल सच बात है कि हमारी इस बार की गवर्नमेंट पिछली बारों की दोनों गवर्नमेंट की तुलना में थोड़ी डिफरेंट है। देखो, पहली बार जब गवर्नमेंट बनी तो बीजेपी अकेले थी, जब सेकेंड टाइम गवर्नमेंट बनी तब भी बीजेपी अकेली थी, और जब एक पार्टी बहुमत में होती है तो छोटी पार्टीज का कोई महत्व नहीं होता। लेकिन इस बार आप जानते हैं कि आंध्र प्रदेश का, क्योंकि वहां तेलुगु देशम पार्टी है और बिहार जहां पर जेडीयू पार्टी है, इन दोनों का बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है। 240 को दो सौ बहत्तर तक पहुंचाने में, क्योंकि इनके अगर हाथ पीछे हो गए तो यहां सरकार गिर भी सकती है। अब याद रखिए जहां जाओ भाई हर किसी का, ऐसा नहीं कि बीजेपी कर रही, इससे पहले कांग्रेस ने भी मिलीजुली सरकारें चलाई हैं, उन्होंने भी ऐसा किया है भाई, जो सपोर्ट करेगा उसके राज्य को मिलेगा। तो बिहार में तो एयरपोर्ट बनेगा, लेकिन साथ में आंध्र प्रदेश में क्योंकि नई राजधानी बननी है और अमरावती ही राजधानी होगी, ये बात फिक्स हो गई है। पंद्रह हजार करोड़ रुपए आंध्र प्रदेश की नई राजधानी को लेकर होंगे। और आप जानते हैं यहां तेलुगु देशम पार्टी है, तो आंध्र प्रदेश की राजधानी के लिए पंद्रह हजार करोड़ रुपए, ये बड़ा इंपॉर्टेंट होने वाला है एग्जाम के लिए। यहां पर यह इंपॉर्टेंट याद रखना, कैंसर की जो दवाइयां हैं उन पर दस परसेंट जीएसटी लगा करता था, टैक्स लगा करता था। अब कैंसर की दवाओं को जीएसटी फ्री कर दिया गया, ये इंपॉर्टेंट होगा। और मेडिसिन और मेडिकल के इक्विपमेंट भी कस्टम ड्यूटी शून्य कर दी है, कैंसर की दवाओं की ड्यूटी कम कर दी है। इससे अच्छा हो जाएगा भाई, थोड़े से जो बीमार हैं और जो सीरियसली, कैंसर का मतलब ही है कि बहुत सीरियस हैं, उनको टैक्स देकर दवाई लेनी पड़ती थी, उसमें बेनिफिट मिलेगा। बिल्कुल याद रखना, ये बहुत सारी चीजें सरकार करने वाली है। सरकार ने बोला है कि प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना, जिसके तहत आपको फ्री में राशन मिलता है, ये अगले पांच साल तक चलने वाली है। देश में देखो गरीब तो सरकार के लिए ग्यारह परसेंट है, ये बड़ा कॉन्ट्राडिक्टरी है। देश में गरीब हैं ग्यारह परसेंट, याद रखना, लेकिन देश के अस्सी करोड़ से ज्यादा लोग हैं, बयासी करोड़ लोग हैं देश में, यानी कुल आबादी का छियासठ परसेंट लोग हैं जिनको सरकार मुफ्त में अनाज देगी और अगले पांच साल और देगी। तो यहां पर सरकार ने क्या बोला भाई, जो प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना के तहत लगभग अगले पांच सालों तक बयासी करोड़ से अधिक लोग जो हैं उनको मुफ्त का राशन दिया जाता रहेगा। एनपीएस का भी बता रहा हूं भाई मैं, बिल्कुल नेशनल पेंशन स्कीम जो हमारी है उसमें भी आया, और लड़कियों के लिए भी स्पेशली तीन लाख करोड़ का प्रावधान किया गया। अच्छा, यहां पर एक और बात की गई है कि अभी हमारे देश में जो महंगाई चल रही है ना, वो महंगाई बिल्कुल कंट्रोल में है, पर ये सरकार का डेटा है, सरकार के हिसाब से, आरबीआई के हिसाब से जो महंगाई है वो फोर प्लस माइनस टू परसेंट के बीच होनी चाहिए, और सरकार कहते हैं कि महंगाई उतनी है। वैसे आप जानते हैं रियल मार्केट में, पर ये अभी की बात है, जब बजट बनता है वो थोड़ा पुराना बनता है, क्योंकि आज ही तो बजट नहीं बनेगा, बजट बनने बनने भी समय लगता है। जब बजट बन रहा होगा, उम्मीद करते हैं तब वो महंगाई नहीं होगी, पर आज आप सब जानते हो वही लगभग टमाटर अस्सी से सौ रुपए किलो मार्केट में होगा, लगभग आलू जो होगा वो पचास से साठ रुपए किलो होगा, प्याज लगभग साठ सत्तर अस्सी रुपए किलो होगी, लगभग सारी सब्जियां इस समय महंगी होंगी, और उसके पीछे बहुत सारे कारण होते हैं। लेकिन सरकार ने कहा है कि हमारी जो महंगाई है वो अंडर कंट्रोल, यानी जो हमारा चार परसेंट का टारगेट रहता है, four plus minus two percent का टारगेट, इसके अंडर में चल रही है, कोई दिक्कत नहीं है महँगाई को लेकर देश में। इसीलिए इसको शाइनिंग एक्सेप्शन कहा गया है कि इंडिया में महँगाई बहुत ज्यादा नहीं है, लेकिन फिर भी हम लगातार बढ़ रहे हैं, यानी हम उज्जवल हैं, शाइनिंग कर रहे हैं, चमकता हुआ सितारा है भारत जो है। और यही है कि भारत विश्व गुरु बनेगा, लेकिन कब बनेगा वो वक्त लगेगा, लेकिन बनेगा भारत लो शाइनिंग एक्सेप्शन भी है यहां पर, क्योंकि महँगाई के बिना विकास नहीं होता, याद रखना। ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, ECONOMICS पढ़ने वाले जानते हैं कि महँगाई का होना विकास के लिए बहुत जरूरी है, बिना महँगाई के विकास नहीं हो सकता। तभी तो एसएससी बार बार एग्जाम में बार बार सवाल करता है कि जो जीडीपी ग्रोथ है वो कपल्ड करती है, वो बढ़ जाती है किसके साथ? महँगाई के साथ। बोलिए भाई, बात समझ में आ रही है या नहीं? जो खास बातें मैं वो बताने की कोशिश कर रहा हूं, और सारी चीजें आपके पास होंगी, नए एयरपोर्ट, नए मेडिकल, नई चीजें होंगी यहां पर। और एनपीएस के अंदर जो आपका यहां पर जो कंट्रीब्यूशन होने वाला है, अब उस कंट्रीब्यूशन को आपके लिए बढ़ा दिया गया, यानी एनपीएस के अंदर जो था पहले एम्प्लॉय की दस परसेंट तक सैलरी को कंट्रीब्यूट किया जाता था। एनपीएस को लेकर क्या करते थे सर, आपके आंकड़े बिल्कुल फेक है भाई, ये बात सही है भाई, कॉर्पोरेट टैक्स में कमी कर दी है सरकार ने, जॉब कॉर्पोरेट सेक्टर में ज्यादा होनी चाहिए, लेकिन जो दस प्रतिशत आपका एनपीएस में नियोक्ता द्वारा यो कर्मचारी के वेतन से दस परसेंट योगदान किया जाता था, अब उसको एनपीएस में चौदह परसेंट यानी एनपीएस का अमाउंट बढ़ जाएगा। आने वाले समय में आपको ज्यादा रिटर्न मिलेगा, एनपीएस में आपका ज्यादा कंट्रीब्यूशन होगा, तो एनपीएस के अंदर भी आपका कंट्रीब्यूशन ज्यादा होने वाला है। बात समझ में आ रही है भाई यहां तक? तो हर एक सेक्टर को टारगेट किया है सरकार ने। और मैंने कहा कि सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि जब हम इसके एमसीक्यू बनाएंगे, देखो एमसीक्यू में आपको बहुत सारी नई बातें सीखने को मिलने वाली हैं। और देखो हर एक चीज के लिए सरकार ने यहां पर अलग-अलग चीजें बनाई है कि एक लाख करोड़ रुपए की यहां पर सरकार ने कहा है हम एक करोड़ किसानों को आने वाले समय में ऑर्गेनिक फार्मिंग कराने वाले हैं, नेचुरल फार्मिंग कराने वाले हैं। अगले दो वर्ष में ऑर्गेनिक फार्मिंग को बढ़ाने की जरूरत है। केमिकल फ्री फूड हमें अगर चाहिए, अगर केमिकल फ्री एग्रीकल्चर प्रोडक्ट हमें चाहिए तो ऑर्गेनिक यानी नेचुरल फार्मिंग होगी, और ये फार्मिंग को सरकार बढ़ाने वाली है। और इस बार ग्रामीण विकास के लिए लगभग दो लाख छियासठ हजार करोड़ रुपए दिए जा रहे हैं, two point six six lakh crore. ये सवाल आपके पास आते हैं एग्जाम में कि कौन से डिपार्टमेंट के लिए कितना पैसा दिया गया है, कौन से मंत्रालय को कितना पैसा दिया गया। याद रखना, अगर बजट में मैं इन ब्याज को छोड़ दूं जो ग्यारह से बारह लाख करोड़ रुपए है, अगर मैं उस ब्याज को छोड़ दूं, सबसे बड़ा अमाउंट किसको जा रहा होगा सर? सबसे बड़ा अमाउंट जा रहा होगा, अगर ब्याज को छोड़ दूं मैं, तो हमारे डिफेंस मिनिस्ट्री को जाएगा। हमारा डिफेंस जो रक्षा क्षेत्र है हमारा, क्योंकि इस समय भारत को रक्षा क्षेत्र को मजबूत करने की जरूरत है। और सबसे बड़ा अमाउंट जो है इस समय वो रक्षा क्षेत्र को जा रहा है और कोई कम नहीं जा रहा मेरे भाई, साढ़े चार लाख करोड़ से भी ज्यादा हमारे बजट का साढ़े चार लाख करोड़ से भी ज्यादा जो होगा वो कहां जाएगा, याद रखना मेरे भाई, बिल्कुल याद रखिए भाई, बात समझ पा रहे हैं आप मेरी। तो ये पूरी बजट की कुछ खास डिटेल है आपके पास, इन डिटेल को मैं आपको पास पीडीएफ फॉर्म में भी अवेलेबल कराऊंगा, इन सारी डिटेल्स को याद रखिएगा। और इसके अलावा सरकार कहां से क्या लेने वाली है देखो, तो मैंने कहा लगभग डिफेंस पर साढ़े चार लाख करोड़ रुपए होंगे, रूरल डेवलपमेंट पर आपने देखा 2.66 लाख करोड़ होंगे, एग्रीकल्चर में डेढ़ लाख करोड़ होंगे, लगभग गृह मंत्रालय को डेढ़ लाख करोड़, एजुकेशन के लिए सवा लाख करोड़ होंगे, आईटी इंफॉर्मेशन सेक्टर के लिए होंगे, यानी हर एक सेक्टर के लिए, हेल्थ के लिए मामला काफी कम हो चुका है। तो कौन से सेक्टर के लिए कितना होगा, कौन सी योजना पर कितना खर्च होगा, जैसे गांव के विकास के लिए, गरीबों को रोजगार देने के लिए एक मनरेगा योजना रहती है सर, बहुत इंपॉर्टेंट रहती है हमेशा। एक मनरेगा नाम की योजना चलती है जिसके लिए सरकार ने छियासी हजार करोड़ रुपए दिए हैं, छियासी हजार करोड़ रुपए यहां पर याद रखिएगा सिर्फ एक योजना के लिए होंगे और उस योजना का नाम क्या है, मनरेगा। जानते ना, सौ दिन के रोजगार की गारंटी वाली योजना जो गांव में चलती है, सब चीजों को देखिएगा। और मैं फिर एक बात कह रहा हूं कि आपने बजट पढ़ लिया हो या ना पढ़ा हो या पहली बार पढ़ रहे हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। सबसे इंपॉर्टेंट बात जो है मैं वो ये कह रहा हूं आपसे कि आने वाला जो शनिवार होगा, क्या तारीख होगी मुझे बताइए, आने वाले शनिवार की तारीख क्या होगी? आज 24 है, यानी 25, 26 और 27, वो तारीख होगी 27 हमारी शनिवार का दिन होगा और 27 जुलाई को मैं लेकर आ रहा हूं आपके पास। यहां पर इस डेटा को और अच्छे से आपको याद करा दूं, एक बार आपके दिमाग में बसा दूं कि इस वर्ष एग्जाम जो होगा उसमें आप ना भूल जाओ। इसके लिए आपका जो इकोनॉमिक सर्वे आया है 2023-24 का, देखो हमेशा सर्वे जो होता है वो पुराना रहता है सर, और सर्वे में भी बड़ा इंपॉर्टेंट डेटा आता है। तो 2023-24 का जो सर्वे आया है, जो आपका इंटरिम बजट आया था 2024-25 का, अब उसका महत्व थोड़ा सा कम हो गया है, लेकिन अभी भी आप जानते हैं कि सर अभी एग्जाम जो होने वाले, तुरंत एग्जाम जो होंगे उसमें तो एकदम से सवाल नहीं आ जाएंगे फाइनल बजट के। और मैं आपसे कह दूं कि हमारा एक रहेगा सर जो फाइनल बजट होगा 2024-25 का, जो अभी 23 जुलाई को आया है, इंटरिम बजट जो 1 फरवरी को। अब इस पर मिलाकर मैं आपको लगभग 50 क्वेश्चंस कराऊंगा, 50 एमसीक्यूज कराऊंगा। उससे क्या होगा कि आपको उन एमसीक्यूज को करने से चीजें ना परमानेंटली याद हो जाएंगी। मैं फिर कह रहा हूं, कुछ भी करें पढ़ें, इस पूरी पीडीएफ को पढ़ लीजिएगा। Careerwill के टेलीग्राम चैनल पर आपको ये पीडीएफ मिल जाएगी और उसके बाद शनिवार को आप मेरे साथ जुड़िएगा। शनिवार का शेड्यूल जो होगा वो चेक कर लेंगे, तो ये सारा कुछ मिलेगा आपको शनिवार को।
तो तैयार रहेंगे बताइए मुझे, ये जो डेटा आपको लग रहा है ना अभी बहुत सारा है सर, कैसे याद होगा, सब कुछ होगा, ये मेरी गारंटी है, बस आपको क्लास ज्वाइन करनी है। चलिए मेरे दोस्त, चलिए भाई, thank you everyone, thank you so much. और बिल्कुल आराम से पढ़िए और अच्छे से चीजें कवर करिए। Rahul, thank you everyone, thank you so much. कुछ मेजर पॉइंट हैं, एग्जाम में इनमें से सवाल जरूर पूछा जाता है। Thank you.